नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज चौंतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका एज इनको बहुत अच्छे तरीके से कंफर्म नहीं है, फिर भी इन्होंने बत्तीस से चौंतीस के बीच का आंकड़ा मुझे दिया था कि मैं इतना ही आयु का हूं। और इनको वर्तमान समय में इनके ऊपर ना सात आठ करोड़ रुपया का कर्ज है, सात आठ करोड़। तो ये जानना चाहते हैं कि ये कर्जा जो इनके ऊपर हो गया है ये चुका पाएंगे कि नहीं, पहला सवाल। दूसरा, ये कर्जा हुआ क्यों है? और चलो करोड़पति तो नहीं बन पाए, लेकिन करोड़ों का कर्जा जरूर सर पर ले लिया है। तो ये जानना चाहते हैं इस कर्जे से छुटकारा मिल पाएगा कि नहीं, पहला सवाल। दूसरा क्वेश्चन, आगे का जीवन कैसा रहेगा। तीसरा सवाल कि अब जो इनके ऊपर कर्जा हो गया है, चारों बगल से प्रेशर आ रहा है, तो ये कैसे चुका पाएंगे? कुछ अचानक धन प्राप्ति के योग हैं कि नहीं? जैसे ये लॉटरी वगैरह करते हैं तो लॉटरी में विजय प्राप्त करने के क्या योग हैं और आगे जीवन कैसा रहेगा, क्यों गड़बड़ी हुई? अब मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ, आप चाहे करोड़ों के कर्ज में रहो या करोड़ों कमाओ, करोड़पति तो कह ही जाओगे ना। अगर आपको आठ करोड़ रुपया आपके ऊपर कर्जा है तो मतलब पैसा भी कमाया होगा आपने, तब तो आपको कर्जा भी दिया किसी ने। तो आइए इस चीज़ को हम गहराई पूर्वक समझते हैं कि हाथ पर करोड़पति बनने के योग थे कि नहीं, और जीवन पर ये समस्याएं क्यों आई और आगे का जीवन रहेगा कैसा। आइए इस विषय पर बारीकी पूर्वक अध्ययन करते हैं और चीज़ों को गहराई पूर्वक समझ के समझाने का प्रयास करते हैं। तो जिस प्रकार की स्थितियां इनके हाथ पर ये सामान्य नहीं है, ये जातक को करोड़पति तो बना ही देती है, बस बशर्ते कुछ नेगेटिविटी है, वो नेगेटिविटी अगर आपके ऊपर हावी हो गई तो कमा तो लोगे लेकिन गवा भी जरूर दोगे। तो यहां पर देखो एक जबरदस्त दिख रही है बुद्ध रेखा, बहुत आला। अब बुद्ध रेखा के बाद भाग्य रेखा यहां तक दिखी, अब इनके हाथ पर धन त्रिभुज बनता बनता रह गया, इस बीच में गैप था। तो ये स्थितियां जातक को करोड़ों का कर्ज देती है, याद रखना ये जो स्थितियां मैं बता रहा हूं। ये जो बुद्ध रेखा की बनावट थी, इस प्रकार का धन त्रिभुज जातक को, इस प्रकार का खुला धन त्रिभुज जातक को करोड़ों का कर्ज भी दे देता है। लॉजिकल समझाऊंगा, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, वीडियो को पूरा अच्छे तरीके से देखना। अगर मैं और पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूं तो सूर्य रेखा बहुत ज़बरदस्त है, मतलब गुणी है, बहुत टैलेंटेड है। इतना पराक्रम और इतना समर्पण, इतना तेज आपके अंदर है कि आप जीवन में किसी भी प्रकार की सफलता को, अपने किसी भी सफा प्रकार की सफलता को आप प्राप्त कर सकते हैं। सीधी से एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता रहा हूं।
अगर मैं आगे और चीज़ों को देख लूँ और क्या-क्या चीज़ें आपके हाथ पर है, तो आइए चीज़ों को समझते हैं। तो बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज़ है, बहुत तेज़ दिमाग है आपका, इस बात में कोई डाउट नहीं है। ऐसे व्यक्ति बहुत तेज़ दिमाग के होते हैं और अपने दिमाग के तेज़ी पर, अपने दिमाग के तेज़ी से ये जीवन में बड़ी सफलता को प्राप्त करते हैं। तो करोड़पति बनना भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं रह जाती। यहाँ पर देखो तो कुछ यात्रा के लाइन से जीवन पर यात्राएँ रहेंगी, विदेशी धरती से धन लाभ के योग बन रहे हैं। और अगर और आगे देख लो तो जीवन पर प्रगति की रेखा है, ये जीवन पर तरक्की और प्रगति को बताती है। एक और प्रगति की रेखा है, एक जीवन पर तो एक जबरदस्त जबरदस्त प्रगति की रेखा है। इस प्रकार की प्रगति की रेखा मैं प्रायः कहता हूं ये आपको धन लाभ कराती है। अगर जीवन रेखा की बनावट इस प्रकार से दिखे, टूटी हुई नजर आए, तो ये इंडिकेट करता है कि जातक बहुत तरक्की करते हैं लाइफ में, बहुत प्रगति करते हैं जीवन में। ये समय आपके लिए निर्धारक, निर्धारित समय होता है जो कि आपका जीवन में परिवर्तन लाता ही लाता है, ना कि तो बात ही नहीं है। अगर मैं आगे देख लूं और क्या-क्या पॉजिटिविटी और क्या-क्या नेगेटिविटी आपके हाथ पर, तो चीज़ों को गहराई पूर्वक समझिएगा, जानने का कोशिश करिएगा, बहुत महत्वपूर्ण तरीके से चीज़ों को बताने वाला हूं। आगे अगर देख लो तो मंगल रेखा बड़ी शानदार, बड़ी गजब है। ये वाली भी मंगल रेखा बहुत आला है, ये वाली भी मंगल रेखा बहुत ज़बरदस्त है। आगे भी आपकी ज़बरदस्त बन रही है भाग्य रेखा। तो एक पार्टिकुलर समय के बाद जीवन में तो बड़ी प्रगति होगी, एक पार्टिकुलर समय के बाद जीवन में बहुत तरक्की होगी, क्योंकि सामान्य हथेली है ही नहीं, सामान्य हथेली है ही नहीं। ये तो मैं लिखित रूप से दे सकता हूं, जिसके ऊपर कर्जा आठ दस करोड़ का है, उसमें कमाने की भी क्षमता होगी तब भी उसको कर्जा मिला है, ये तो मैं देख पा रहा हूं। चलो जी, ये तो हो गई पॉजिटिव बात। अब जो बात होगा वो मैं आगे थोड़ा देर के बाद बात करूंगा, कब से आपका भाग्योदय होगा, और अभी बात करूंगा कि अभी से लेके कितने दिन तक आपका समय खराब रहने वाला है। हालांकि पाँच छः साल अगर आपका गड़बड़ भी है तो उस चीज़ को लेकर हम जज नहीं करते हैं, डोंट वरी। और अगर मैं आगे देख लूं, अभी मैं आपको नेगेटिव चीज़ दिखाऊंगा बहुत बारीकी पूर्वक। अब देखिए क्यों करोड़ों का नुकसान कराता है इस प्रकार का धन त्रिभुज। ये बुद्ध रेखा तो बड़ी स्पष्ट दिखी, मतलब जीवन पर पैसा आता है। कर्ज लिया तो आपने ही ना, आप ही के ब्याह पर कर्ज लिया ना, आपने अपने दम पर कर्ज लिया ना। अब यहाँ पर देखो बुद्ध रेखा है तो पैसा तो आता ही है, चाहे वो डूब जाए उससे कोई मतलब नहीं, आएगा जरूर। ये एक ज़बरदस्त दिख रही है आपकी भाग्य रेखा। अब देखो यहाँ से गड़बड़ है, तो इनकी आयु क्लियर नहीं थी, मेरे समझ से इनकी आयु तैंतीस चौंतीस वर्ष से कम भी नहीं है। अब तीस वर्ष में एक बहुत बड़ा नेगेटिव एक्सपेंस था, फिर एक बत्तीस वर्ष में बहुत बड़ा नेगेटिव एक्सपेंस था। भाग्य रेखा लगभग छत्तीसवें साल की आयु तक गड़बड़ है, छत्तीस से सैंतीस साल तक। अगर आपकी चौंतीस वर्ष की आयु है तो ये इंडिकेट करती है कि जातक को और दो तीन साल तकलीफ झेलना है। अगर आपकी 35 वर्ष की आयु है तो और एक साल, अगर आप 36 वर्ष की आयु है तो और एक, मतलब 35 वर्ष की आयु है तो और दो साल, 36 की है तो और एक साल। ये समस्याओं का जो परिचय आपका हथेली मुझे करा रहा है, मैं देख पा रहा हूं। तो यहां पर अब इस भाग्य रेखा के लिए उपाय करना है। इस भाग्य रेखा के लिए आपको उपाय करने हैं, वो मैं आपको पर्सनली बता दूंगा क्या उपाय करने हैं, क्या चीज़ से बेनिफिट रहेगा। और सैंतीस वर्ष से आपके जीवन में फिर परिवर्तन आएगा और गजब का आएगा। और ये सूर्य रेखा है तो गुणी तो बता ही रही है, जातक गुणी है, अपने दम पर पैसा कमा ही लेंगे। तो अभी आकस्मिक धन लाभ को लेके भी बिना उपाय किए संभव नहीं है, लेकिन हाँ होगा जरूर, आकस्मिक धन लाभ होगा जरूर आपके जीवन में। ये चीज़ मैं आपके हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ, जान पा रहा हूँ। क्योंकि आपकी भाग्य रेखा आगे भी बेहतर है और जीवन के अंतिम समय तक भी बेहतर है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बहुत ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा। तो यहाँ पर यह होगी पॉजिटिविटी और एक बहुत बड़ा परिवर्तन आपके छत्तीसवें साल के आसपास आपके जीवन में आना भी है। ये चीज़ भी मुझे आपके हथेली दिखा रही है, बता रही है, तो कोई खास दिक्कत नहीं होगा, कोई खास समस्याएं जीवन पर नहीं होंगी। बहुत बढ़िया, आला दर्जे का। तो अभी मैं आपके जीवन रेखा से बता देता हूं, तो आप समझ गए ना कि अगर धन रेखा की बनावट गड़बड़ हो, धूमिल हो, धन रेखा ना दिखे, टूटी हुई दिखे, तो उस समय हाथ पैर मोड़ के बैठो, कोई भी बेवकूफ़ी मत करो, करो कहीं भी इन्वेस्ट मत करो। इन्वेस्टमेंट बेवकूफ़ी करना आपके लिए बिल्कुल ठीक नहीं रहेगा, यह आपके जीवन के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक रहेगा, बहुत ज़्यादा। तो अभी मैं आपको जीवन रेखा से दिखाता हूं। वैसे आप बड़े इंडिपेंडेंट सोच के व्यक्ति हैं, लेकिन निरंतर बचपन से प्रगति की रेखा थी, तो बड़े अच्छे परिवार से हैं, लेकिन पैसा भी खूब आया होगा, इतनी बड़ी प्रगति की रेखा पैसा भी देता है। लेकिन अगर आप गौर करेंगे तो ये सब राहु रेखा है, ये सब बहुत तनाव भी देता है, बहुत तकलीफ भी देता है, बहुत समस्या भी देता है। एक छत्तीस सैंतीस के आसपास गजब की प्रगति की रेखा, गजब की, आगे भी जबरदस्त बन रही है आपकी भाग्य रेखा। ये जीवन रेखा छत्तीस के बाद तो एक चालीस में तरक्की, बयालीस में है, पैंतालीस में है, फिर लगभग पचपन में आगे भी जीवन रेखा बढ़िया है, एक ट्रायंगल्स के साथ है, लगभग साठ से लेकर सत्तर के बीच में फायदा होगा, आगे भी जीवन रेखा बेहतर है। मंगल रेखा बड़ी शानदार, इस प्रकार की मंगल रेखा हो तो फिर क्या चाहिए, जबरदस्त मंगल रेखा। थोड़ा स्ट्रेस का लाइन जरूर था, ये थोड़ा स्ट्रेस को जरूर दिखाता है जीवन पर, ये परेशानी को जरूर दिखाता है जीवन पर, ये तो मैं हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ, समझ पा रहा हूँ। शुक्र पर ये लाइंस इंडिकेट करता है कि जातक मनी मैनेजमेंट में प्रबल है, जब भी पैसे चाहिए जीवन में कहीं ना कहीं से आ ही जाते हैं, धन को लेकर दिक्कतें नहीं होती है, धन की जब भी आवश्यकता पड़ती है तो जातक इनफ कैपेबल होते हैं धन कमाने हेतु, इनफ कैपेबल होती हैं, इनफ कैपेबल होते हैं पैसे जोड़ने हेतु। तो ये तो मैं आपके हथेली के माध्यम से देख पा रहा हूँ, समझ पा रहा हूँ, जान पा रहा हूँ। तो ये भी पॉजिटिविटी है, बड़ी शानदार पॉजिटिविटी है। अगर आगे मैं विचार कर लूँ, अभी इनके हथेली का जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो यहाँ पर से आ गया स्क्वायर स्पा। प्लानिटरी कंडीशंस अच्छे हैं तो राजयोग कारक हथेली है, गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, ज़बरदस्त ज़बरदस्त पैसा देती है जीवन पर और बढ़िया थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, यवा आकृति है, जही भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगा। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन है, बड़े महत्वाकांक्षी। और यहाँ पर देख लीजिए, एक दिक्कत का योग, ये एक समझदारी का योग तो है, जातक बहुत समझदार है, लेकिन फिंगर के बीच में गैप है, खर्चीले प्रवृत्ति के भी है। फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट करी दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, टेंड करी अच्छी धार्मिक, सैटर्न फिंगर लंबी है, मेहनती है, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर फ़र्स्ट फरेंस तक है, तो ये इंडिकेट कर रहा है कि ऐसे व्यक्ति कम्युनिकेशन स्किल वाइज प्रबल है। बृहस्पति बढ़िया है, वैल्यू मान सम्मान मिलेगा, थोड़ा दबाव स्ट्रेस भी रहता है, धोखे भी मिलते हैं, कुछ स्क्वायर्स हैं जो कहीं ना कहीं आपके जीवन पर स्टेबिलिटी को बता रहे हैं। छत्तीस वर्ष के बाद माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है, हृदय रेखा शानदार है, स्ट्रांग हृदय के मालिक है, बैलेंस ठीक है, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा का साथ है तो भाग्य में तो कोई कमी नहीं है, ज़बरदस्त भाग्य रेखा, कमाल की भाग्य रेखा। यहाँ पर लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है, ज़बरदस्त दिख रही है सूर्य रेखा, बिल्कुल सामान्य नहीं है। ये भी सूर्य रेखा बहुत ज़बरदस्त यहाँ भी दिख रही है। यहाँ पर एक बढ़िया सा ट्रायंगल, क्या बात है। छत्तीस के बाद भी बढ़िया भाग्य रेखा कुछ प्रॉपर्टी के योग के साथ है, जो कि जातक को मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख देती है, मल्टीपल प्रॉपर्टी का। अगर मैं आगे देख लूँ, बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, दोनों मंगल बढ़िया है तो हाईली एनर्जेटिक है आप। यहाँ पर कुछ लाइन्स है जो थोड़े से यात्राओं को बताती है, विदेशी धरती से धनलाभ को बताती है, चांसेस पूरे हैं। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से बढ़िया है तो बढ़िया रहता है जीवन, बढ़िया रहता है। बुद्ध रेखा बहुत शानदार है, धनलाभ कराती ही कराती है, नो डाउट। केतु पर्वत पर फिश है, आकस्मिक धनलाभ को बताता है, ये भी भाग्य रेखा है, बहुत जबरदस्त। मंगल रेखा बड़ी शानदार है, ये तो मैं देख पा रहा हूँ। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।